दोस्तो आज की इस वीडियो मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से Ruby Trade Application का जो Basic KYC उसे कैसे कंप्लीट कर सकते हैं अगर आप लोग भी Ruby Trade Application का Basic KYC कंप्लीट करना चाहते हैं तो आज के हमारी इस वीडियो को पूरा देखेगा और सिखेगा दोस्तो KYC कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको Ruby Trade Application को Open कर लेना है और Open करने के बाद आप सभी के सामने कुछी सर्थ से देखने को इंटरफेस मिल जाएगी तो आपको KYC कंप्लीट करने के लिए नीचे का अप्शन देखने को मिल जाएगा More का इसके उपर किली करने के बाद आपको इसको प्रकिली करने के बाद आपको यहाँ पर आपसन देखने को मिल जाता है Basic KYC का जैसे आप इसके उपर किली करेंगे तो आपका जो दस अंका मुवाईल नमर उसको यहाँ पर डाल कर सिंपली सा नेश्ट के उपर आपको किलिक कर देना है तो चले मैं यहाँ पर अपना मुवाइल नमबर डाल देता हूँ उसके बाद नेश्ट के उपर किलिक कर देंगा नेश्ट के उपर किलिक करने के बाद आपको जो अधार काट पर जो नाम है तो चले मैं यहाँ पर धार काट नंबर डालकर complete को पर किलिक कर देता हूं और जैसी complete को पर किलिक करूंगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यू हैब complete basic KYC यानि कि मेरा KYC complete हो चुका है जैसी कि यहाँ पर आप देख सकते हो तो दोस्तों आप लोग भी कुछ इस तरह से अपना Ruby Trade Application का basic KYC complete कर सकते हैं तो शीक लिए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं आप सभी से अग कर लोका लोका झाले का लिए मेरी छाई